तो दोस्तों आज है फिफ्टीन मार्च 2023, बात करेंगे इस वीडियो पे कुछ इंपॉर्टेंट शेयर्स के ऊपर, कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स है, कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, तो चले के करके कवर करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे एक बहुत शानदार दोस्तों छोटा सा आईटी सेक्टर की कंपनी जो कि अपने शेयर होल्डर के लिए बोनस शेयर का अनाउंसमेंट किया था। तो कंपनी का नाम दिखाने से पहले मैं आपको उसका थोड़ा सा बैलेंस शीट दिखा के रखना चाहता हूँ। ये सितंबर क्वार्टर का अपडेट है, तो आप देख सकते हो रेवेन्यू के अंदर ऑलमोस्ट 48% का जंप था, नेट इनकम यानी नेट प्रॉफिट के अंदर ऑलमोस्ट 20% का जंप था। उसके साथ साथ जैसे कि सारे आईटी कंपनी का ही हमने देखा ऑलमोस्ट जो कि मार्जिन का इशू था, तो सेम टू सेम इशू हमें यहाँ पे भी देखने को मिला। बाकी बात करें अर्निंग पर शेयर हो, नेट प्रॉफिट हो या रेवेन्यू हो, हर एक सेगमेंट पे कंपनी अच्छा परफॉर्मेंस दिया था। और सबसे खास बात यह है कंपनी का नाम है मैगलानी क्लाउड लिमिटेड। आज की डेट में मार्केट में भी थोड़ा कमजोरी था, शेयर भी लगभग आधा परसेंट नीचे आके क्लोजिंग दिया, बट लास्ट एक महीने की अगर हम बात करें सैंतीस परसेंट का मल्टी बैगर रिटर्न दिया। छः महीने की बात करें सीधा सीधा पैसा ऑलमोस्ट दुगना के आसपास कर दिया। और अगर हम बात करें भैया एक साल का तो इकसठ परसेंट का रिटर्न और पाँच साल का तो छोड़ ही दीजिए एक हज़ार एक सौ सतासी परसेंट का रिटर्न दिया। और अगर हम बात करें मैक्सिमम रिटर्न तो आप देख ही सकते हो जब से लिस्ट हुआ 2015 से लेके अभी तक लगभग पंद्रह हज़ार सात सौ अट्ठानबे परसेंट का रिटर्न दिया। तो कंपनी की अगर हम बात करें एक स्मॉल कैप कंपनी है, ऑलमोस्ट करीब करीब डेढ़ से दो हज़ार करोड़ के बीच में इसका मार्केट कैप है। पी रेशियो की बात करें तो ऑलमोस्ट थर्टी के आसपास है, मतलब कोई बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव नहीं है। अब देखिए कंपनी कुछ टाइम पहले हमने देखा था अपने शेयर होल्डर के लिए जो कि बोनस शेयर का अनाउंसमेंट किया था three is to one ratio में। इसका ब्रेकडाउन अगर हम बात करें आसान भाषा में, मतलब आपके पास अगर कंपनी का एक शेयर है तो उसके साथ आपको टोटल तीन बोनस मिलेगा। मतलब ये एक शेयर अल्टीमेटली एक डेट के बाद हो जाएगा चार शेयर में कन्वर्ट, मतलब एक है तो चार हो जाएगा, दो है तो आठ हो जाएगा, तीन है तो बारह हो जाएगा। तो इसी रेशियो में बेसिकली आपको ये बोनस ऐड होगा, ठीक है। तो उसका एक डेट जो कंपनी यहाँ पे रखा है ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ मार्च को, तो उसके अकॉर्डिंग आप अगर ट्वेंटी मार्च या तो उसके पहले मतलब इस हफ्ते में टोटल और आगे दो दिन बाकी और मंडे मतलब ट्वेंटी मार्च, तो ये तीन दिन के अंदर अगर आपने परचेस किया तभी जाके आप एलिजिबल शेयर होल्डर बन जाएंगे ये बोनस पाने के लिए। बाकी देखिए छोटे कंपनी है, कुछ पॉजिटिव पार्ट भी है, कुछ नेगेटिव पार्ट भी है, अच्छे से खुद स्टडी करना, एनालाइज करना, उसके बाद ही जाके इस, आप इसमें इन्वेस्ट करना। नेक्स्ट अगर हम बात करें विप्रो लिमिटेड, विप्रो लिमिटेड का शेयर आज फिर से गिरावट हुआ। उसके साथ साथ जो अपना फिफ्टी टू वीक्स लो था, जैसे कि आप अब देख सकते हो तीन सौ बहत्तर रुपये चालीस पैसे करीब करीब आज की डेट पे उसी लेवल के आसपास क्लोजिंग भी देखने को मिला। तो दोस्तों कल विप्रो लिमिटेड की शेयर में फिर से एक फ्री फॉल यानी गिरावट होने का चांस है, इसलिए मैं बोल रहा हूं क्योंकि आज की डेट पे कुछ टाइम पहले ही यूएस मार्केट ओपन हुआ है और यूएस मार्केट जब से ओपन हुआ शुरू से लेके अभी तक दोस्तों डाउ जोन्स की बात करें डेढ़ परसेंट गिरावट के साथ क्लोजिंग दिया। एक तो गैप डाउन ओपनिंग, उसके बाद लगातार गिरावट। नैस्डैक की बात करें यहाँ पे भी करीब करीब एक परसेंट के आसपास गिरावट चल रहा। अब जैसे कि आपको मालूम है विप्रो लिमिटेड एडीआर जो कि यूएस का एक लिस्टेड कंपनी है, Infosys लिमिटेड एडीआर वो भी यूएस के अंदर लिस्टेड है। उसके अंदर अभी इमीडिएटली अगर हम बात करें लगभग ग्यारह बज के तेईस मिनट के अपडेट के अकॉर्डिंग three point two two percent down चल रहा है, गैप डाउन ओपनिंग यहाँ पे भी same to same. Infosys limited ADR की बात करें यहाँ पे भी ढाई परसेंट ज़्यादा अभी गिरावट के साथ यहाँ पे ट्रेड चल रहा है। तो इन केस अगर दोस्तों आज रात में ये रिकवर नहीं दे पाए अपने आप को, मतलब एडीआर के वर्जन की मैं बात कर रहा हूँ, तो कल दोस्तों एक फ्री फॉल हो सकता है इंटायर मार्केट के साथ साथ ये सारे शेयर के अंदर भी गिरावट होने का चांस है। अब देखिए विप्रो के अंदर अगर गिरावट हुआ, सबसे पहला सपोर्ट बनेगा दो सौ बहत्तर का लेवल। क्यों? क्योंकि कुछ टाइम पहले हमने देखा था जो कि लास्ट ईयर जब शेयर के अंदर गिरावट हुआ था, इसी लेवल पे बार बार एक दो बार लगातार हमें सपोर्ट मिलता हुआ नजर आया। इन केस अगर ये लेवल टूटा तो दोस्तों बहुत नीचे तक जाने का चांस है, करीब करीब साढ़े तीन सौ, तीन सौ चालीस आराम से यहाँ पे निकल जाएगा, क्योंकि उसके बीच में हमने देखा कोई बहुत बड़ा यहाँ पे गैप मतलब यहाँ पे सपोर्ट वगैरह नहीं है। जैसे कि आप देख सकते हो ये लेवल अगर टूटा तो आराम से देखिए तीन सौ चालीस, पचास आराम से देखिए यहाँ पे पहुँचने का पूरा पूरा चांस है। तो इसके पहले भी जैसा मेरा रिकमेंडेशन था कि अगर आपको आईटी में इन्वेस्ट करना है तो दो बेस्ट ऑप्शन है, टीसीएस में कीजिए तो Infosys में कीजिए। इमीडिएटली विप्रो के अंदर परचेस करने का गलती मत करना, बट हाँ आपके पास अगर शेयर है तो सेल करने का भी गलती मत करना, पेशेंस रखिए, लॉन्ग टर्म के लिए छोड़ दीजिए। तो विप्रो के बाद दोस्तों हम बात करेंगे KPIT। भैया सबको चौंका के रख दिया, मतलब ये शेयर, ये शेयर का मतलब जो नेचर है ना वो अलग ही है, अलग ही धुन पे ये चलता है, जो कि इसके पहले भी मैं बहुत बार आ, मतलब हमारे वीडियो के ऊपर मेंशन भी किया था कि KPIT नॉर्मल शेयर की तरह नहीं है, क्योंकि इसका जो बिजनेस मॉडल है वो नॉर्मल जो आईटी कंपनीज है उससे कंप्लीटली डिफरेंस है, क्योंकि नॉर्मल आईटी कंपनीज का मेन रेवेन्यू सोर्स कहाँ पे है, US market, European market, but KPIT का जो बिजनेस मॉडल है पूरा इंटायर वर्ल्ड से दोस्तों आता है, ठीक है। तो मतलब कोई पर्टिकुलर रीजन के ऊपर यहाँ पे डिपेंड नहीं है। और आज की डेट पे दोस्तों जो न्यूज़ की वजह से बेसिकली आज KPIT के अंदर इतना तेज़ी देखने को मिला, करीब करीब अपना ऑल टाइम हाई के आसपास भी शेयर पहुंच गया था। इन केस अगर आज मार्केट का सपोर्ट मिल जाता ना, ये शेयर सीधा सीधा दस बारह के ऊपर ही जाके रुकता, सीधा बात है। तो उसके पीछे जो एक्चुअल न्यूज़ है आज जो शेयर के अंदर तेज़ी देखने को मिला, अब अपडेट आप देख लीजिए, आज का अपडेट है KPI tech gain after partnership with Honda. एक बहुत बड़ा मल्टीनेशनल जो कि ऑटो सेक्टर की कंपनी होंडा, नाम तो आपने सुना ही होगा, उसके साथ बेसिकली पार्टनरशिप हुआ है हमारे KPI technology का। तो आप देख सकते हो जब ये न्यूज़ पब्लिश हुआ था उस टाइम पे एक परसेंट तेज़ी था, उसके बाद तो फिलहाल मार्केट जितना नीचे की तरफ गया KPIT के शेयर उतना ऊपर की तरफ गया। After company announce its partnership with Honda to realise the journey of Honda software defined mobility. तो बेसिकली SDM इस पर्टिकुलर जो सर्विस है इसके ऊपर बेस करके KPIT और होंडा के बीच में एक पार्टनरशिप हुआ है। तो KPIT के अंदर जो बेस्ट बाइंग लेवल, इसके पहले भी मैं बहुत बार सबको मेंशन किया था, बहुत बार बोला था वीडियो के थ्रू, इवन कल की डेट पे अगर आपने कल का वीडियो जो वीडियो मैं पोस्ट किया था कि इमीडिएटली बाई कर लीजिए, वहाँ पे भी मैं KPIT का नाम लिया था और साथ में आपको बाइंग लेवल भी बोला था सात सौ नब्बे से लेकर आठ सौ का लेवल। तो आज की डेट पे बात करें, सुबह सुबह देखिए आठ सौ अस्सी एकदम बाइंग लेवल के आसपास चल रहा था, तो जो लोग बाई किया था एक ही दिन के अंदर सात आठ परसेंट का आराम से प्रॉफिट हो चुका। तो आज की डेट पे मैं फिर से बोलूँगा इसका जो ऑल टाइम हाई है उसको पहले क्रॉस करके दीजिए। यहाँ पे आप देख सकते हो आठ सौ छिहत्तर जो कि इसका ऑल टाइम हाई है, इस लेवल को पहले ब्रेक करके ऊपर जाने दीजिए, उसके बाद ही इसमें इन्वेस्ट करने का फर्दर प्लान करना। बाकी आपके पास अगर शेयर है, अच्छी कंपनी है, लॉन्ग टर्म के लिए छोड़ दीजिए।
नेक्स्ट दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट BAJAJ FINSERV के ऊपर। सबसे पहले मैं आपको न्यूज़ दिखाना चाहता हूँ, उसके बाद आपको डिसाइड करना कि अच्छी न्यूज़ है या ख़राब न्यूज़ है। तो बेसिकली न्यूज़ देखिए, आज मार्केट क्लोज हो जाने के बाद लगभग सात बज के चालीस मिनट का लेटेस्ट अपडेट है। आरबीआई की तरफ से ये अपडेट आया है कि आरबीआई रिजेक्ट बजाज फाइनेंस। पहले मैं ये हेडलाइन देख के सोचा था अरे भाई बजाज फाइनेंस या BAJAJ FINSERV, फिर नीचे जाके पढ़ा BAJAJ FINSERV, तो एक्चुअली ये BAJAJ FINSERV है। Bajaj Finserv plan for Philippines operation over FATF concern. तो बेसिकली क्या हुआ था, कुछ टाइम पहले हमने देखा था फिलीपींस को एफएटीएफ ग्रे लिस्ट में डाल दिया और यहाँ पे BAJAJ FINSERV ने वहाँ पे ऑपरेशन करना, मतलब सिंपल भाषा में वहाँ पे व्यापार करने के लिए या अपना बिजनेस को वहाँ पे चलाने के लिए आरबीआई के पास थोड़ा अप्रूवल मांगा था और आरबीआई ने उसको आज की डेट पे कैंसिल कर दिया। कैंसिल इसीलिए कर दिया क्योंकि बेसिकली जो एफएटीएफ ग्रे लिस्ट में उस कंट्री को डाल दिया, मतलब फिलीपींस को डाल दिया, और वहाँ पे एक बहुत बड़ा खतरा भी है। तो जिस वजह से यहाँ पे बोल सकते हो जो यहाँ पे परमिशन मांगा था आरबीआई के पास से, जो कि सेंट्रल बैंक INDIA का, उसको मतलब उसको डिनाई कर दिया। तो सीधी सी भाषा में दोस्तों हो सकता है कि इसका इंपैक्ट कल थोड़ा बहुत नेगेटिव देखने को मिला। और वैसे भी देखा जाए आज की डेट पे financial service sector, banking sector थोड़ा प्रेशर में जरूर है। तो कल BAJAJ FINSERV के अंदर भी एक छोटा मोटा करेक्शन या बोल सकते हो कि गिरावट होने का चांस है। तो इनकेस अगर शेयर गिरा, सबसे पहला सपोर्ट लेवल 1250 बनेगा। ये लेवल अगर टूटा तो आराम से 1200 तक जा सकता है। तो इमीडिएटली बाई करने की जरूरत नहीं है, आपके पास अगर शेयर है तो लॉन्ग टर्म के लिए छोड़ दीजिए। भैया आप बात करेंगे रिलायंस इंडस्ट्री, इंडिया का लार्जेस्ट इंडिविजुअल, आज फिर से गिरा, फिर से अपना फिफ्टी टू वीक्स लो टच किया, ऑलमोस्ट 1.69% गिरावट के साथ क्लोजिंग था। तो बहुत लोगों को मालूम नहीं, बहुत लोगों को मालूम है ये गिरावट के पीछे रीजन क्या है। अब देखिए ये गिरावट के पीछे एक्चुअल में कोई इंटरनल इश्यूज नहीं है कंपनी का, ध्यान से समझ रहे मेरे वर्ड को, एक्चुअली में कोई इंटरनल इश्यूज नहीं है। अब एक्सटर्नल इश्यूज क्या, क्या बैंक गिर रहा है इसलिए गिर रहा है? नहीं, इसलिए गिर रहा है क्योंकि ब्रेंट क्रूड और क्रूड ऑयल के अंदर दोस्तों एकदम से फ्री फॉल हुआ है। मैं आपको एकदम लाइव दिखाता हूँ, यहाँ पे आप थोड़ा देख लीजिए। रिलायंस इंडस्ट्री का बेसिकली आज की डेट में बिजनेस है, आपको भी मालूम है कि बेसिकली उसका जो ओ टू सी का बिजनेस है वहाँ से ही सबसे ज़्यादा रेवेन्यू कलेक्ट करके आता है रिलायंस इंडस्ट्री। और अभी अगर हम बात करें, आप देख सकते हो क्रूड ऑयल का जो फ्यूचर है वहाँ पे कितना परसेंट डाउन, ऑलमोस्ट पाँच परसेंट के आसपास डाउन। दोस्तों पाँच परसेंट डाउन ये तो कुछ भी नहीं है, मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। ये जो आज आप देख सकते हो आज की डेट में जो ट्रेड कर रहा है ये फिफ्टी टू वीक्स लो, ये देखिए ये एक साल का चार्ट पैटर्न मैंने आपके सामने ओपन किया, फिफ्टी टू वीक्स लो पे क्रूड ऑयल टच कर रहा है नीचे। तो आप बोलोगे क्रूड ऑयल का प्राइस यहाँ पे कम हुआ तो ऑब्वियसली फ़ायदा होना चाहिए, फ़ायदा नहीं होगा क्योंकि क्रूड ऑयल का प्राइस जैसे ही कम होगा वैसे ही रिलायंस इंडस्ट्री बोलिए, बीपीसीएल बोलिए, ओएनजीसी जैसे stock जो कि ओ टू सी के ऊपर बिजनेस काम करता है, इसका जो मार्जिन है ना उसमें बहुत ज़्यादा इंपैक्ट आ जाएगा। तो जिस वजह से बेसिकली रिलायंस इंडस्ट्री के शेयर में लास्ट कुछ दिनों पे जैसे ही हमने देखा क्रूड ऑयल और ब्रेंट क्रूड का प्राइस एकदम से डाउन हो रहा है, लगातार फ्री फॉल हो रहा है, वहाँ पे भी कम्युनिटी मार्केट के अंदर भी रिलायंस इंडस्ट्री बोलिए या दूसरे same to same O sector के अंदर भी गिरावट हमें देखने को मिला। अब देखिए बड़े कंपनी है, अपने आप को मैनेज करना जानते हैं और उसके साथ साथ इसके पहले भी ये सारी चीज़ हमें देखने को मिला। तो यहाँ पे डरने की जरूरत नहीं है। इनकेस अगर ये लेवल ब्रेक होता है तो सबसे पहला सपोर्ट बनेगा बाईस का लेवल। बाईस का लेवल अगर ब्रेक होता है तो लगभग यहाँ पे पुराना जो सपोर्ट लेवल था 2000 वहाँ तक जा सकते हैं। ऑलरेडी ये शेयर अपना फिफ्टी टू वीक्स लो टच कर लिया। जैसे कि आप देख सकते हैं 2021 का चार्ट है, जब शेयर हमने देखा था 1950 से लेकर 2000 के बीच कंसोलेट कर रहा था काफ़ी लंबे महीने से। उसके बाद देखिए इसमें जो कि फर्दर एक अच्छा मूवमेंट आया था। तो जिस वजह से इनकेस अगर टूटता है ये लेवल तो लगभग 2000 तक जाने का चांस है। तो यहाँ पे आप बाई ऑन इसमें शेयर को पिक करना शुरू कर सकते हैं। तो दोस्तों नेक्स्ट अपडेट शुरू करेंगे, बट उसके पहले अगर आपको वीडियो अभी तक अच्छा लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा, प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक करके जरूर एनकरेज करना और चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना इस टाइप की इन्फॉर्मेटिव वीडियो आगे भी पाने के लिए। तो दोस्तों astral के ऊपर यहाँ पे होल्डिंग का रिकमेंडेशन आया है आईसीआईसीआई डायरेक्ट की तरफ से। अच्छा, और एक इंपॉर्टेंट अपडेट्स मैं आपको दिखा के रखना चाहता हूँ कि ये अपडेट है आज का, मतलब फिफ्टीन मार्च सुबह दस बज के सत्रह मिनट का। तो आई थिंक आप देख सकते हो ये जो प्राइस एडजस्टमेंट हुआ है astral के अंदर जो बोनस शेयर का, उसके बाद का ये लेटेस्ट अपडेट है। और यहाँ पे जो टारगेट प्राइस दिया पंद्रह सौ साठ रुपये का। आज अगर हम बात करें astral का जो शेयर जो कि डाउन होकर ही क्लोजिंग दिया तेरह सौ पचास, तो इमीडिएटली देखिए यहाँ पे भी मैं आपको बोलूँगा अभी बस वेट एंड वॉच का स्ट्रेटजी अपनाइए, इमीडिएटली परचेस करने का भी जरूरत नहीं है क्योंकि ग्लोबल मार्केट में बहुत ज़्यादा इश्यूज चल रहा है, कंपनी खराब नहीं है, जिस वजह से आपके पास अगर शेयर है तो लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करें, बट इमीडिएटली परचेस करने का भी जरूरत फिलहाल नहीं है। बाकी दोस्तों कोई भी इंपॉर्टेंट अपडेट्स आपको जानना है कमेंट के थ्रू पूछ सकते हो। तो इस वीडियो के वाइंड अप करता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।
तो दोस्तों अगर आपके पास ट्रेडिंग करने के लिए डीमैट अकाउंट नहीं है तो UPSTOX जैसे बड़े प्लेटफॉर्म में डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हैं, जहां पे आपका ब्रोकरेज फीस ना के बराबर लगता है। लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आपको सिंपली ये चार चीज़ों को तैयार रखना है, आपका आधार कार्ड, आपका पैन कार्ड, एक कैंसिल चेक एंड आपका सिग्नेचर, और आधे घंटे के अंदर आपका डीमैट अकाउंट बन जाएगा।